Hello दोस्तों, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, बाजार में काफ़ी चर्चा भरी एक कंपनी अभी देखने को मिल रही है जिसका नाम है प्रिंस पाइप। तो इसमें इतनी गिरावट क्यों हो रही है, क्या रीज़न है दोस्तों? शेयर होल्डर भी उसको लेकर काफ़ी ज़्यादा परेशान है और दूसरे इन्वेस्टर भी उसको लेकर काफ़ी ज़्यादा परेशान है। तो ऐसा क्या हो रहा है दोस्तों जो उसमें गिरावट देखने को मिल रही है? क्या कंपनी के अंदर कुछ गड़बड़ी आ गई है जो कहीं से लीक हो रही है जिसके कारण दोस्तों ये डेली बेसिस पे इतना गिर रहा है? ठीक है, तो हम यही कुछ देखिए अनुमान से हम बता रहे हैं, पूरा कंफर्मेशन तो ये न्यूज़ नहीं है, कुछ अनुमान से बता रहे हैं कि ऐसा हो रहा है जिसके कारण दोस्तों ये कंपनी गिर रहा है। ठीक है, इसके कारण इस कंपनी के शेयर के ऊपर प्रेशर आ रहा है। ठीक है, तो देखते हैं आगे न्यूज़ को, उससे पहले मार्केट को देखते हैं। तो मार्केट सत्रह हज़ार सात सौ छियासठ रुपये पर अभी ट्रेडिंग कर रहा है। प्रीवियस क्लोज था सत्रह हज़ार सात सौ छत्तीस, ये ओपन होता है सत्रह हज़ार सात सौ छप्पन, हाई लगाता सत्रह हज़ार आठ सौ अड़तीस रुपये और लो लगाता सत्रह हज़ार सात सौ तेईस रुपये सत्तर पैसे। एक अच्छा खासा मार्केट यहाँ पर ट्रेडिंग कर रहा है दोस्तों। ठीक है, अब मार्केट यहाँ से कितनी ऊपर जाएगा ये देखने वाली बात है। अठारह हज़ार का लेवल काफ़ी खराब, मतलब काफ़ी करीब है ये, तो ये लेवल पे मार्केट किस प्रकार से अपना रिएक्शन दिखाता है ये देखने वाली बात है। ब्रेकआउट दे पाएगा या नहीं, कितना प्रेशर यहाँ से आएगा या नहीं, ये देखने वाली बात है। तो मार्केट के रिलेटेड आगे जैसे भी सेंटिमेंट बनेंगे हम डेफिनेटली आपको प्रोवाइड करेंगे। तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ठीक है, तो चलिए आज का जो प्रिंस पाइप का परफॉर्मेंस है वो देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए, Prince pipe and fitting limited, नाम से पहचान में आ रहा है कि पाइप इंडस्ट्री में और फिटिंग इंडस्ट्री में कंपनी काम करता है। ठीक है, साथ में अगर मैं बात करता हूँ तो कंपनी का मतलब शेयर का जो प्राइस है आज भी करीबन ढाई परसेंट गिरा हुआ है, पाँच सौ पंद्रह रुपये पर ट्रेडिंग करा है। प्रीवियस क्लोज था पाँच सौ सत्ताईस रुपये साठ पैसे। सेम प्राइस का ओपन होता है, सेम प्राइस का हाई लगाता है और लो लगाता है पाँच सौ तेरह रुपये पंद्रह पैसे। ठीक है, सीधा मैं लेकर चलता हूँ एक महीने, एक महीने में स्टॉक ग्यारह परसेंट गिर चुका है। ये जो बावन बिक का लो है ये आज ही का है। छः महीने की अगर मैं बात करता हूँ, छः महीने में स्टॉक साढ़े बाईस परसेंट गिर चुका है। ठीक है, लास्ट एक साल की अगर मैं बात करता हूँ, एक साल में सत्ताईस परसेंट से ज़्यादा स्टॉक गिर चुका है, क्योंकि स्टॉक का एक साल पहले आठ सौ संतानवे रुपये का बावन बिक का हाई था इस लेवल पे, लेकिन अभी ये यहाँ से गिर चुका है। ठीक है, ओवरऑल का अगर मैं परफॉर्मेंस दिखाता हूँ तो ये कंपनी मार्केट में दो हज़ार बीस में आई थी, काफ़ी अच्छा कंडीशन देखने को मिलता है इस कंपनी का, काफ़ी बड़ा नाम भी इस कंपनी का देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों प्रेशर इसका काफ़ी ज़्यादा इसके ऊपर आ रहा है। अब देखते हैं दोस्तों ऐसे क्या रीज़न हमें देखने को मिल रहे हैं। तो जो पहला रीज़न है वो हम देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एनडीटीवी की साइट के ऊपर मैं आप लोगों को लाया हूँ और यहाँ पर बताया गया, देखिए अस्ट्रल का जो शेयर है वो भी गिर रहा है, क्योंकि वो भी इसी इंडस्ट्री में काम करता है, ठीक है। उसमें क्यों आ रही गिरावट वो भी बताया जा रहा है। तो ये अपडेट दोस्तों 21 अक्टूबर का है, जो रिसर्च करने में अभी पता चला है। मतलब देखिए, ये जो इंडस्ट्री है पीवीसी पाइप बनाने वाली, ये सब में प्रेशर आ रहा है, ठीक है। क्यों आ रहा है चलो मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर एक अपडेट आएगा जिस प्रकार से, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फॉलिंग पीवीसी प्राइसेस, मतलब पीवीसी बनाने का जो रॉ मटेरियल है, ठीक है, वो काफ़ी ज़्यादा महंगा हो रहा है, महंगा भी हो रहा है, ठीक है। और उसके पीवीसी के जो प्राइसेस है वो नीचे डाउन हो रहे हैं, जिसके कारण भी दोस्तों क्या हो रहा है, इसका जो बोल सकते हैं कि जो स्टॉक के ऊपर है ना प्रेशर काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो रहा है। मैं बोल रहा हूँ प्रिंस पाइप को उठा के आप मत देखिए, आप इस इंडस्ट्री की और भी कंपनियों को देखिए, उनके ऊपर कितना प्रेशर आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, जो पॉलीमिलाइन क्लोराइल है, ठीक है, जिसे हम पीवीसी बोलते हैं, ठीक है, और एक पाइप बनाने में, ठीक है, 60 से 70% इसको यूज़ किया जाता है, ठीक है। और इसके दोस्तों जो प्राइस है वो क्या हो रहे हैं, नीचे जा रहे हैं, ठीक है। तो इनको दोस्तों क्या पढ़ना पड़ेगा, इनको ये जो एक पाइप है, ठीक है, पीवीसी का, जो मान लीजिए कि हज़ार रुपये में अभी मिलता है, अब इतना माल उसमें पीवीसी का यूज़ हो रहा है, जब मार्केट में पता चलेगा कि पीवीसी का ही दोस्तों प्राइस बहुत नीचे आ चुका है, इंपॉर्टेंट रॉ मटेरियल का ही, तो जो पाइप है वो भी कम दाम पे बेचना है, ठीक है। तो कंपनी अगर उस एक पाइप को कम दाम पर बेचेगी तो उसको काफ़ी ज़्यादा घाटा होगा, क्योंकि दोस्तों उसका रेट अभी ये है और उसको रेट गिराना पड़ेगा। तो जो इनकी इन्वेंट्री है, ठीक है, वो काफ़ी ज़्यादा हमें बढ़ते देखने को मिलेगी, जिसके कारण दोस्तों क्या होगा, कंपनियों के प्रॉफिट मार्जिन में काफ़ी ज़्यादा प्रेशर आएगा। खर्चा उतना ही करना पड़ेगा महंगाई के पीछे, ठीक है, सस्ते दाम में क्या करना पड़ेगा दोस्तों, पाइप को बेचना पड़ेगा। तो यहाँ पर दोस्तों पूरी चीज़ें क्या हो रही है, उल्टी पुल्टी हो रही है, ठीक है। हाँ, महंग-, महंगाई बढ़ रही है, ठीक है, तो क्या होता, पाइप के रेट बढ़ा के भी, मतलब रेट बढ़ा के बेच देते तो सही रहता, थोड़ा सा डिफरेंट आता तो कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन ये घट रहा है, बाकी की चीज़ें महंगी हो रही है। आप कमोडिटीज़ के प्राइस देख रहे होंगे कितनी तेज़ी से बढ़ रहे हैं, कितनी तेज़ी से घट रहे हैं। महंगाई देख रहे होंगे आप महीने दर महीने कैसे बढ़ रही है, कैसे घट रही है। तो प्रेशर इन कंपनियों के ऊपर है, मतलब उल्टा पुल्टा ये पूरा जो है दोस्तों काम इनके अंदर हो रहा है, जिसके कारण दोस्तों ये समझ नहीं पा रहे कि हमारा क्या होगा।
अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी सेम वही मैंने अभी आपको ऊपर क्या बताया, इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, वो परेशान है, ठीक है। राइजिंग इंटरेस्ट रेट, जो रेट हाई किया जा रहा है, ठीक है, वो भी इनको परेशान कर रहा है। लॉकडाउन इन चाइना, ठीक है, वो भी। हाउसेस क्राइसिस, मतलब जो हाउसिंग क्राइसिस कहाँ पर, यूके यूएस चाइना में यहाँ पर देखने को मिल रहा है, क्योंकि सबसे ज़्यादा दोस्तों पीवीसी पाइप तो यहीं पर यूज़ होते हैं, ठीक है। उसके साथ ही दोस्तों और भी अगर हम देखें, जैसे कि यहाँ पर बताया गया है कि जो इन्वेंट्री, इन्वेंट्री क्या होता है दोस्तों, जो कच्चा माल पहले से कंपनियां बुक कर लेती है, कच्चा माल पहले से ही दोस्तों कंपनियां बुक कर लेती है। मान लीजिए आपको कोई चीज़ बनाना है, ठीक है, आपको कोई पाइप बनाना है, तो आपने पीवीसी के लिए कुछ रॉ मटेरियल दोस्तों एक साथ, एक साथ पहले ही बुला के रखा है, छः महीने पहले। अब छः महीने पहले तो इसका दाम ज़्यादा था। अब मान लीजिए गोल्ड की मैं बात कर लेता हूँ, आपके घर शादी है, ठीक है, आपको गोल्ड लेना है, तो गोल्ड आपने दो महीने पहले ले लिया, आपको लग रहा था कि यहाँ से और गोल्ड ऊपर जाएगा, तो आपने बावन हज़ार के प्राइस पे गोल्ड ले लिया। अब दो महीने बाद क्या हुआ दोस्तों, वो गोल्ड का प्राइस चालीस हज़ार आ गया, ठीक है। तो अब आप उसको बेच तो सकते नहीं हो, ठीक है, आप तो उपयोग में ही लोगे, लेकिन बेच तो सकते नहीं हो, आपकी मजबूरी ये बन गई, आपको उपयोग में उसको लेना ही पड़ेगा। तो दोस्तों अगर बेचोगे तो बारह हज़ार का घाटा होगा। तो यही होता है कम, ये कंपनी उनके पास क्या है, इनका जब रेट हाइक था पीवीसी का, जब इन्होंने रॉ मटेरियल ले लिया था, लेकिन इनके पास तो अब मजबूरी आ गई, इनको तो माल बना के बेचना पड़ेगा, तब इनकी कंपनी चलेगी, अदरवाइज इनकी कंपनी भी पूरी तरह से बंद हो जाएगी, ठीक है। तो यही मतलब यही इन्वेंट्री लॉस इनको बुक करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों पीवीसी का जो डिमांड है वो एक बार फिर से बढ़ चुका है, ठीक है। तो इसके प्राइस में दोस्तों एक बार फिर से हमें क्या हो रही है दोस्तों, गिरावट देखने को मिल रही है। यही दोस्तों पूरी पूरी दुनिया में यही अभी देखने को मिल रहा है, और ख़ास करके पीवीसी मतलब supply of PVC in India, Bharat में काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिल रहा है। ये यहाँ पर अभी आप world demand the beneficial benefit of falling prices, मतलब डिमांड बढ़ गई है, ठीक है, वर्ल्ड में, जिसके कारण दोस्तों यहाँ पर बेनिफिट उठा सकती है कंपनियां पीवीसी के जो प्राइस में फॉलिंग आए है उसमें, जो पॉलीमिलाइन है उसमें। लेकिन इन्होंने तो पहले से ही जो कच्चा माल बुक करके रखा है उनके कारण इनकी बैंड बज रही है। तो ऐसा तो दोस्तों अभी हमें देखने को ये मिल रहा है, ठीक है। उसके साथ ही और यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक काफ़ी बड़ा नेगेटिव न्यूज़ भी आया था, ठीक है, दो हफ्ते पहले, मतलब चौदह अक्टूबर के आसपास बताया गया था कि प्रिंस पाइप का जो क्यू टू का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, मतलब जो नेट प्रॉफिट आएगा, उसमें दोस्तों ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 89.2% की गिरावट हमें देखने को मिलेगी, ठीक है। ये कौन बोल रहा था? यस सिक्योरिटी बोल रहा था। इनका जो नेट प्रॉफिट है वो 8.2 करोड़ के आसपास ही आएगा। उसके साथ और भी बताया था, इनका बोलने का मतलब ये था कि जुलाई से सितंबर वाला जो क्यू है <clears throat> उसमें जो अर्निंग एस्टीमेट है, ठीक है, वो काफ़ी बेकार बताया गया है, क्योंकि जो बिल्डिंग मटेरियल सेक्टर है इस इंडस्ट्री में अभी काफ़ी ज़्यादा स्लो डाउन आया हुआ है, ठीक है, जिसके कारण दोस्तों इनका ईयर ऑन ईयर बेसिस पे प्रॉफिट इतना डाउन होगा, लेकिन क्यू ऑन क्यू बेसिस पे दोस्तों आप देखेंगे तो नाइन्टी फोर्टी नाइन परसेंट तक ही डाउन होगा। नेट सेल्स की अगर मैं बात करता हूँ तो 14.4% यहाँ पर दोस्तों क्या रहेगी, डिक्रीज होगी, ठीक है, आप देख सकते हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। लेकिन दोस्तों 7.8% क्यू ऑन क्यू बेसिस पे सेल्स इंक्रीज होगी। इनका बोलना है कि सेल्स रहेगी 651 करोड़ के आसपास की, यस सिक्योरिटी का ये बोलना है। उसके साथ अगर आप देखेंगे earning, earning before interest tax, ठीक है, ई बीटा मार्जिन की अगर हम बात करें तो ई बीटा मार्जिन में भी दोस्तों फॉल देखने को मिलेगा, कितने परसेंट का आप देख सकते हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे और क्यू ऑन क्यू बेसिस पे कितना देखने को मिलेगा। तो इसने दोस्तों काफ़ी ज़्यादा इनको परेशान कर दिया है, ठीक है। तो ये तो नेगेटिव पॉइंट अभी हमें देखने को यहाँ पर मिल गया है। अब दोस्तों यहाँ पर जो टेक्निकल पॉइंट है वो क्या बोल रहा है वो देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों प्रिंस पाइप का चार्ट पैटर्न ओपन किया है और हम एंजल वन के टर्मिनल के ऊपर आए हैं। एंजल वन का ये जो प्लेटफॉर्म है बहुत ही बढ़िया हमें देखने को मिलता है। यहाँ पर अगर आप ट्रेडिंग भी करोगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा ये स्मूथनेस देखने को भी मिलेगी। तो प्रिंस पाइप का टेक्निकल पॉइंट क्या है, देखिए टेक्निकल पॉइंट पे दोस्तों एक पाँच सौ पचास रुपये का दोस्तों क्या था, एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल था जहाँ पर जून में उसने लो लगाया था, ठीक है, उसके बाद रिकवरी करी थी यहाँ तक और फिर गिरावट आई तो उसको ब्रेकडाउन दे दिया है। उसको देने के बाद दोस्तों अब नेक्स्ट है लेवल सपोर्ट वाला 500 का, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट और रिजेक्शन पॉइंट और साइकोलॉजी नंबर आप सब बोल सकते हैं, ठीक है, तो इसको नोट कर लीजिए। और रही बात दोस्तों अभी तो ये वाले लेवल की 550 का, अगर यू टर्न आता है तो सबसे पहले दोस्तों 550 का ही लेवल आएगा, ठीक है, तो उसके आप एक रिजेक्शन के हिसाब से नोट करिए, ठीक है। बाकी ऊपर तो है और भी खतरनाक खतरनाक लेवल 600 का, फिर उसके बाद सीधा यहाँ पर 700 का दिख रहा है, ठीक है। तो गिरावट में दोस्तों अभी तो ये लेवल को उसने ब्रेकडाउन दिया है पाँच सौ पचास रुपये के लेवल को। अब नेक्स्ट सपोर्ट लेवल है 500 का, तो ये लेवल ब्रेक हो पाएगा या नहीं, ठीक है, होल्ड हो पाएगा या नहीं, ये अब हम देखेंगे। जिसके लिए दोस्तों ये लेवल मैं आपको नोट करा रहा हूँ कि नोट करिए, गिरावट अगर बढ़ती है तो ये लेवल पे आके क्या रिएक्ट करता है स्टॉक, ये देखिएगा, ठीक है। ये खाली एजुकेशन के पर्पज से मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ठीक है। अगर यहाँ से पुल बैक आ भी जाता है मान लीजिए, ठीक है, तो 550 का जो लेवल है वो इसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रिजेक्शन लेवल रहेगा। यहाँ पर आने के बाद दोस्तों स्टॉक का क्या रहेगा रिएक्शन वो हम देखेंगे, ठीक है। तो ये था आप लोगों के लिए एक पूरा नॉलेजेबल वीडियो और एक एजुकेशन वाला वीडियो। तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो थैंक यू दोस्तों।